आदि छो दीपों का वरण और भून का मान लोम हर्शर जी कहते हैं जिस प्रकार जम्बू दीव खारे पानी के समुद्र से घिरा हुआ है उसी प्रकार उस समुद्र को भी घेर कर प्लक्ष दीव इस्थित है जम्बू दीव का विस्तार एक लाख योजन बताया गया है प्लक्ष दीव का विस्तार उससे दुगना है प्लक्ष दीव के स्वामी राजा मेधातित के साथ पुत्र हुए उनमें जेश्ट पुत्र का नाम शान्तमय है उससे छोटे क्रमशह, शिशीर, सुखोदय, आनंद, शीव, शेमक तथा धुरू है ये सभी प्लक्ष दीव के राजा हुए इही के नाम पर उस दीव के साथ वर्ष है उनकी सीमा बनाने वाले साथ ही वर्ष परवत है उनके नाम बतलाता हूँ, सुनो गोमेद, चंद्र, नारत, दुंदुभ, सोमक, सुमना तथा वैव्राज ये साथ वर्ष परवत है इन रमडिय परवतों पर देवताओं और गंदर्वों सहित वहा की प्रजा निवास करती है उन सम्मे पवित्र जनपद है, वीर पुरुश है वहा किसी की मृत्व नहीं होती मानसिक चिंताय तथा व्यादिया भी नहीं सताती वहा हर समय सुख मिलता है प्लक्ष दीब के वर्षों में साथ ही इसी नदिया है जो समुद्र में जा मिलती है अनतप्ता, शिखा, विप्राशा, त्रीदिवा, क्रम, अम्रिता, तथा सुक्रिता ये साथ वहा की नदिया है इस प्रकार प्लक्ष दीब के प्रधान-प्रधान पर्वतों और नदियों का वरण किया गया है छोटी-छोटी नदिया और छोटे-छोटे पहार तो वहां हजारों है उन वर्षों में युगों की व्योस्था नहीं है वहां सदा ही त्रिता युग के समान समय रहता है प्लक्ष दीब से लेकर शाख दीब तक के लोग पाँच हजार वर्षों तक निरोग जीवन वतीत करते है उन दीबों में वरणाश्रम विभाग पुर्वत चार प्रकार का धर्म है तथा वहां चार ही वरण है जिनके नाम इस प्रकार है आर्यक, कुरू, विविश्व तथा भावी ये क्रमशह, ब्राहमण, शत्रिय, वैश्य तथा शुद्रकोट के हैं उस दीब के मद्ध भाग में प्लक्ष नाम का बहुत विशाल व्रिक्ष है जो जंबू दीब में इस्थित व्रिक्ष के ही परावर है उसी के नाम पूरुस दीब का प्लक्ष दीब नाम रखा गया है प्लक्ष दीब में आर्यक, आदि वरणों के लोग, जगस्त त्रिष्टा सरवेश्वर भगवान श्री है का चंद्रमा के रूप में ये जन करते है प्लक्ष दीब अपने ही बराबर विस्तार वाले मंडलाकार एक शूरस के समुद्र से घिरा हुआ है अब शालमल दीब का वरणन सुनो शालमल दीब के स्वामी वीर वो पुष्मान है उनके साथ पुत्र है और उनी के नाम पर वहां साथ वर्ष इस्तित है जिनके नाम इस प्रकार है श्वेत, हरित, जीमुत, रोहित, वैद्यूत, मानस्त तथा सूप्रव एक शूरस का जो समुद्र बताया गया है वो अपने दुगने विस्तार वाले शालमल दीब के द्वारा सब और से घिरा हुआ है वहां भी साथ ही वर्ष परवत है जहां रत्नों की खाने है नदिया भी साथ ही है पहले परवतों के नाम सुनो कुमुद, उन्नत, वलाहत, द्रोण, कंक, महिश तथा परवत, श्रेष्ट, ककुद्दान ये साथ वर्ष परवत है इनमें द्रोण परवत पर कित्ती ही महा उशधिया है नदियों के नाम इस प्रकार है श्रोणी, तोया, वित्रषणा, चंद्रा, शुक्रा, विमोचनी तथा निवरित्ती वहाँ श्वेत आदि साथ वर्ष हैं जिन में चारों वरणों के लोग निवास करते हैं शालमल द्यूप में कपिल, अरुन, पीत तथा कृष्ण वरण के लोग होते हैं जो क्रमशह, ब्राहमण, शक्त्रिय, वैश्य और शुद्र माने जाते हैं ये सब लोग यग्य परायन हो, सब के यात्वा अविनाशी यो यग्य में इस्तित भगवान विश्णों की वाईवूत में अराधना करते हैं इस अत्यंत मनोहर दीप में देवताओं का सानिध्य बना रहता है वहाँ शालमली नाम का महान व्रिक्ष है, जो उस दीप के नाम करण का कारण बना है यह दीप अपने समान विस्तार वाले सुरा के समुद्र से घिरा हुआ है और वह सुरा का समुद्र शालमल दीप से दुगने विस्तार वाले कुशी दीप द्वारा सब और से आवृत है कुश दीप में जो तिशमान राजा है, अब उनके पुत्रों के नाम बतलाई जाते हैं सुनो, उद्रिभद, वेडुमान, सूरत, रंधन, धृत, प्रभाकर और कपिल इनहीं के नामों पर वहां के साथ वर्ष प्रसिद्ध हैं वहां मनुष्यों के साथ साथ दैत्य, दानव, देवता, गंधर्व, यक्ष्य और किन्नर आद भी निवास करते हैं वहां के मनुष्यों में भी चार वर्ण हैं जो अपने अपने कर्तब्बे के पालन में तत्पर रहते हैं उन वर्णों के नाम इस प्रकार हैं दमी, शुश्मी, स्नेह तथा मंदेह ये क्रम्शह ब्राह्मन, शत्री, वैश्य तथा शुद्र की श्रडी में पतलाए गए हैं वैशास्त्रोक्त कर्मों का ठीक ठीक पालन करते और अपने अधिकार के आरंभक कर्मों का शे होने के लिए कुश्दीप में ब्रह्मा रूपी भगवान जनार्दन का यजन करते हैं विद्रूम, हेमशेल, दिवतमान, पुष्टिमान, कुशेशे, हर्य और मंद्राचल ये अंभस तथा मही, ये सब पापों का अपहरण करने वाली नदिया हैं, इनके अत्रिक्द भी वहां बहुती छोटी छोटी नदिया और परवत हैं, कुश्दीप में कुशों का बहुत बड़ा वन है, अतह उसी के नाम पर उस दीप की प्रसिद्धी हुई, वह दीप अपने कुश्दीप के राजा दियुतिमान है, महात्मा दियुतिमान के साथ पुत्र है, महामना दियुतिमान ने अपने पुत्रों के ही नाम से कुश्दीप के साथ विभाग किये, जिनके नाम ये हैं, कुशग, मंदग, उश्ण, बीवर, अंधकारक, मुनी और दुन्दु भी, क्राउंच दीप में भी बड़े हैं मनोरम साथ वर्ष पर्वत हैं जिन पर देवता और गंधर्व निवास करते हैं उनके नाम ये हैं क्राउंच वामन अन्धकारक देववरत धर्मक पुंडरीकवान तथा दुंदु भी ये एक दूसरे से दुगने बड़े हैं जितने दुप हैं दिवप में जितने परवत हैं तथा परवतों द्वारा सीमित जितने वर्ष हैं उन सभी रमडीय प्रदेशों में देवताओं स समस्त प्रजा बेखटक निवास करती है कौश दीप में पुशकल पुशकर धन्य तथा ख्यात ये चार वरण हैं जो क्रमशह ब्राहमण शत्री वैश्य यह शुद्र की क्रोटी के माले गए हैं वहाँ छोटी बड़ी सेक्रों नदिया हैं जिन में साथ प्रधान हैं गवरी क उमदुती संध्या रात्री मनोजवा ख्याती तथा पुंडरी का कौश दीप के निवासी इन्ही नदियों का जल पीते हैं वहाँ पुशकराद वरणों के लोग यग्य के समीव ध्यान योग के द्वारा रुद्रस्वरूप वहगवान जनार्दन का यजन करते हैं कौश दीप अपने समान परिडाम वाले दधिमंडोद नामक समुद्र से घिरा हुआ है तथा वह समुद्र भी शाक दीप से आवरित्थ है शाक दीप का विस्तार क्रॉंच दीप से दूना है उसके स्वामी महात्मा भव्य हैं उनके साथ पुत्र हैं जीन्हे राजा ने उस इन्हीं के नामों पर वहां के साथ वर्ष प्रसिद्ध हुए हैं वहां भी साथ परवत हैं जो जलद आदि वर्षों की सीमा निर्धारित करते हैं उनके नाम इस प्रकार हैं उदेगीर, जलधार, रैवतक, श्याम, अंभोगिरी, आस्तिके तथा केसरी वहां शाक का बहु वहां के पवित्र जन्पद चार वरणों के लोगों से सुशोभित हैं शाक दीप में बहात्मा पुरुष निर्भईयों निरोग होकर निवास करते हैं वहां की नदिया भी परम पवित्र तथा सब पापों का नाश करने वाली हैं उनके नाम ये हैं सुकुमारी, कुमारी, नलिनी, रेनुका, इक्ष, धेनुका तथा गभस्ती इनके अत्रिक्त वहां छोटी-छोटी हजारों नदिया हैं परवध्वी सहस्त्रों की संख्या में हैं जल्दादी वर्षों के निवासी बड़ी प्रसनता के साथ पुर्वोक्त नदियों का जल पीते हैं मग, मागध, मानस तथा मंदग ये ही वहां के चार वर्ण हैं मग, ब्राहमण, मागध, शत्रिय, मानस, वैश्य तथा मंदग शुद्र जानने चाहिए शाखदीप में रहने वाले लोग अपने मन और इंद्रियों को सयम में रखकर शास्त्रों के द्वारा सूर्य रूपधारी भगवा शाखदीप अपने ही बराबर विस्तार वाले शीर सागर द्वारा सब और से घिरा हुआ है शीर सागर को पुषकर दीप ने चार और से घेर रखा है उसका विस्तार शाखदीप से दुगना है पुषकर के महराज स्त्रवन के दो पुत्र हुए महावीर और धातक उन्ही द एक ही वर्ष पर्वत है, जो मान सोत्तर के नाम से विख्यात है। है वहां के मनुष्य दस हजार वर्षों तक जीवित रहते हैं वह सब लोग रोग शोक से वरजित तथा राग देश से शुन्य होते हैं उनमें उच नीच का कोई भेद नहीं है वहां न कोई वाध्य है न वधिक वहां के लोग में इर्शया असुया भय रोश दोश और लोब आधि नहीं होते महावीत वर्ष मान सोत्तर परवत के बाहर है और धातिक वर्ष भीतर उसमें देवता और दैत्य आधि सभी निवास करते हैं पुशकर द्यूप में सत्त्य और सत्त्य नहीं है उसके दोनों खंडों में न कोई नदी है और न दूसरा परवत वहां के वेदतरईवारता वाडिजियादी दंडनीत तथा शुश्रशा आधिका बेवहार भी नहीं देखा जाता अतह उत्त दोनों वर्ष भूमंडल के उत्तम वर्ग स्वर्ग समझे जाते हैं वहां का परतेक समय सब के लिए सुखद होता है किसी को जरा अवस्था या रोग का क पूजित भगवान ब्रहमा निवास करते हैं पुश्कर दीप अपने समान विस्तार वाले मीठे जल के समुद्र से घिरा है इस प्रकार सातों दीप साथ समुद्रों से आवरित हैं एक दीप और समुद्र का विस्तार समान माना गया है उसकी अपेक्षा दूसरे समुद्र और दीप दूगने बड़े हैं सब समुद्रों में सदा समान जल रहता है उसमें कभी निवनता या अधिकता नहीं होती जैसे बटलोई में रखा हुआ जल आग का सयोग होने से उपन उठता है उसी प्रकार चंद्रमा के बिद्ध होने पर समुद्र के जल में ज्वार आता है उसका जल बढ़ता है और फिर घट जाता है तथाप उसमें निवनता या अधिकता नहीं होती शुक्ला और कृष्ण पक्ष में चंद्रमा के उदे और अस्त होने पर समुद्र के जल का उत्थान पंद्रों सो अंगुल उचे तक देखा गया है उत्थान के बाद जल के दोनों तटों पर लोकों की इस्थित देखी जा सकती है उसकी आगे की भूम स्वरण मई है जिसका विस्तार पुष्कर द्यूप से दुगना है वहां किसी भी जीव जन्तु का निवास नहीं है उसकी आगे लोका लोक परवत है जो दस हजारी उजन तक फैला हुआ है उ अंडक ताह के द्वारा सब और से घिरा है इस प्रकार अंडक ताह द्यूप तथा परवतों सहित इस संपुर्ण फृत्वी का विस्तार पचास करोड योजन है यह भूम सब का धारण पोशण करने वाली है इसमें सब भूतों के पेक्षा अधिक गुण है यह संपुर्ण जगत की आधार भूता है